Hello everyone, welcome to Finstreet. आज हम बात करेंगे फाइव cryptocurrencies की जिनका बुलिश रन देखने को मिल रहा है। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक ताकि आप इसकी पूरी डिटेल्स जान सकें। हमें देखने को मिला है कि जब जब बिटकॉइन के प्राइसेस इंक्रीज हुए हैं तो कहीं ना कहीं बाकी cryptocurrencies पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है। बिटकॉइन का जो ट्रेड है वो 55,000 डॉलर से ज़्यादा देखने को मिल रहा है। उसका जो प्राइस है वो एक्सीड हो रहा है 55,000 डॉलर से एंड उसका जो डोमिनेंस लेवल था वो भी कहीं ना कहीं इंक्रीज हो गया है 40.7% से। सितंबर में वो 40.7% था और आज वो 45% हो गया है, जिसका मतलब है कि जो रिकवरी है cryptocurrencies में वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है और ये लार्जली बिटकॉइन की वजह से हुआ है, उसको लेट बिटकॉइन नहीं किया है। ये जो शार्प रन अप है जो बिटकॉइन को देखने को मिल रहा है, उसने जो वो इंडिकेटर है फियर एंड ग्रीड वाला इंडिकेटर, उसको ग्रीड जोन में कहीं ना कहीं कन्वर्ट कर दिया है, जिसका मतलब है कि जो इन्वेस्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं cryptocurrencies को खरीदने के लिए का जो क्रेज है उनमें वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। ऑल्दो ये जो इंडिकेटर है वो सजेस्ट करता है कि जो मार्केट्स है उन्होंने शॉर्ट टाइम में अपना रनअप बना लिया है, लेकिन ये पूरा नेसेसरी सिग्नल नहीं कर रहा शॉर्ट टर्म में इंक्रीज होगा या नहीं। इसलिए हम आपको पहले ही बता दें कि आप अपनी कोई भी इन्वेस्टमेंट करें तो उसकी पहले पूरी रिसर्च कर लें एंड तभी अपनी इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू करें। अगर हम हिस्ट्री पे आते हैं तो हिस्ट्री में बताती है कि जो ट्रेडर्स जिन्होंने अपने बिटकॉइन को सेल किया था उन्होंने जो स्ट्रॉन्ग गेन्स होने वाले थे उनको कहीं ना कहीं मिस कर दिया है। अब देखना ये है कि क्या जो बुल्स है वो अपनी अप मूवमेंट को कंटिन्यू रखेंगे, क्या वो बिटकॉइन को ऐसे ही खरीदते रहेंगे और जो उसका ऑल टाइम हाई प्राइस है उसको टच कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो चलिए हम बात करते हैं हमारी फाइव cryptocurrencies की जिनका हमें अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिल रही है। तो सबसे पहले बात करते हैं बिटकॉइन की, जिन्होंने एक जो उसका रेजिस्टेंस था fifty two thousand nine hundred twenty dollar का, उसको सिक्स अक्टूबर को ब्रेक डाउन कर दिया है। तो ये एक पॉजिटिव साइन है जो इंडिकेट करता है कि जो बायर्स है वो वो जो है वो खरीद रहे हैं cryptocurrencies को, बिटकॉइन को खरीद रहे हैं एंड वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शॉर्ट टर्म में उसके प्राइस जो है वो इंक्रीज होने को मिल सकते हैं। अगर बायर्स ने इसको ज़्यादा खरीदा तो ये हो सकता है कि जो उसका प्राइस है वो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड हंड्रेड डॉलर से भी ऊपर जाए और जो उसका अप ट्रेंड है वो कंटिन्यू रहे एंड क्या पता वो सिक्सटी थाउजेंड डॉलर को भी छू सके एंड जो उसका ऑल टाइम हाई sixty four thousand eight hundred fifty four dollar है उसको भी छू सके। अगर हम बात करें बियर्स मूवमेंट की, अगर उन्होंने जो बिटकॉइन है उनको बेचना शुरू कर दिया तो ये भी हो सकता है जिसका प्राइस है वो fifty two thousand nine hundred twenty dollar से भी नीचे आ जाए और अपना और उसका जो एवरेज है फोर्टी नाइन थाउजेंड का, क्या पता वो उसको भी टच कर सके। ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है बुल्स के लिए कि वो डिफेंड करें, क्योंकि अगर ऐसा हो गया, अगर बियर्स ने उसको बिटकॉइन को बेचना शुरू कर दिया तो ये हो सकता है कि शॉर्ट टाइम में जो हमने सोचा था वो उसका ऑपोजिट ही हो जाए। और ऐसा भी हो सकता है कि ये जो पेयर है वो 50 डे सिंपल मूविंग जो उसका एवरेज था 47,578 डॉलर का, उसको टच करते हुए वो और नीचे आ जाए 40,000 डॉलर पे। तो हम बात करते हैं जो बुल्स हैं वो सेल कर रहे हैं बिटकॉइन को, उन्होंने जो सेलिंग पावर थी 55,750 डॉलर से वो हो गई है 56,100 जोन पे हो चुकी है। बट ये एक पॉजिटिव साइन है कि जो बायर्स हैं उन्होंने इसका जो प्राइस है वो 20 EMA से कम आने नहीं दिया। लेकिन अगर ऐसा होता रहा कि उसके प्राइस अप होते रहेंगे तो जो फर्स्ट साइन ऑफ वीकनेस हमें देखने को मिल सकता है, जो ब्रेक एंड क्लोज जो 20 EMA का, अगर उससे डाउन गया तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत वीकनिंग स्टेटमेंट हो सकती है एंड जो बिटकॉइन है उसका प्राइस नीचे देखने को भी मिल सकता है बिलो 20 EMA and ये भी हो सकता है कि उसका प्राइस अप भी हो जाए। अब ये देखना है कि जो बुल्स है वो अपनी जो सेल बाइंग पावर है उसको कंटिन्यू रखते हैं या बियर्स अपनी सेलिंग बिटकॉइन को सेल करते हैं प्राइस को नीचे लाने के लिए। तो ये था बिटकॉइन के बारे में। तो जो हमारी नेक्स्ट cryptocurrency है पोल्का डॉट, दैट्स डॉट, उसके बारे में हम बात करते हैं तो उसमें उसमें एक ग्रेजुअली मूविंग अप की सिचुएशन देखने को मिल रही है। जो उसका रेजिस्टेंस लेवल था 38.77 डॉलर का, वो कहीं ना कहीं उसके क्रॉस देखने को मिल रहा है। एंड जो RSI है उसने अपनी जो डाउन ट्रेंड लाइन थी उसको कट कर दिया है, क्रॉस कर दिया है। एंड कहीं ना कहीं एक एडवांटेज मिल रहा है बायर्स को कि वो उसका जो प्राइस है, जो बुल है वो उनका प्राइस इंक्रीज कर दे 38.77 डॉलर से। अगर ऐसा हो गया तो जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न है वो इनवैलिड हो जाएगा, उसका फिर कोई मतलब नहीं रहेगा। इसका मतलब है कि जो फेलियर है बेरिश का वो पॉजिटिव साइन बन जाएगी बुलिश वालों के लिए एंड इसका प्राइस शॉर्ट टर्म में भी इंक्रीज होता हुआ दिख सकता है। अगर हम पोल्का डॉट के पेयर की बात करें तो उसकी जो जर्नी है वो कहीं ना कहीं अप होती दिखाई दे सकती है एंड वो टच कर सकती है 49.78 डॉलर को। ऑल्टरनेटिवली अगर हम बात करें, अगर बीएस ने उसको सेल करना शुरू कर दिया तो उसका प्राइस 28.60 डॉलर से भी कम आ सकता है। ये जो बाउंस ऑफ हमें देखने को मिल रहा है ये कहीं ना कहीं हेल्प करेगा। ये जो बियर्स हैं उनको प्राइस को क्या करना होगा, अपने प्राइस, अगर उनको अपने प्राइस को पुल करना होगा नीचे कहीं ना कहीं पुल करना होगा, उनको अपनी जो cryptocurrency है उसको बेचना होगा ताकि वो अपनी सुपरमेसी बनाई रखें एंड वो प्राइसेस को नीचे रख सकें। ये जो पेयर है वो कहीं ना कहीं ड्रॉप हो सकता है टू ट्वेंटी EMA, जिसका मतलब है कि वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना सकता है। और लेकिन अगर प्राइस अप रहा तो वो प्राइस 38.77 डॉलर भी छू सकता है। ये लेवल, ये जो लेवल है वो अगेन एक स्टिफ रेजिस्टेंस शो कर रहा है। लेकिन अगर जो बुल्स है उन्होंने अपना जो वो अगर वो खरीदना शुरू कर दिया उन्होंने और ज़्यादा तो इसका प्राइस इंक्रीज होते हुए भी देखने को मिल सकता है। ये बात अगर बुल्स ने जो है वो cryptocurrencies को अगर खरीदना शुरू कर दिया तो वो 38.77 डॉलर को टच कर सकती है। लेकिन अगर सेम पॉइंट पे अगर हम इसका दूसरा साइड सोचें तो अगर उन्होंने जो बियर है उन्होंने सेल करना शुरू कर दिया तो इसका प्राइस वो थर्टी वन डॉलर भी टच कर सकता है एंड डाउन 29 डॉलर्स भी आ सकता है। अब हम बात करते हैं यूनिस्वैप की, जो होल्ड कर रहा है, जिसने अपना 20 day EMA that is 24.55 dollars को बना के रखा हुआ है कुछ दिनों से एंड जहां पर जो बुल्स हैं वो ट्राई कर रहे हैं कि वो स्पोर्ट को डिफेंड करें। अगर यहाँ पर बुल्स ट्राई कर रहे हैं डिफेंड करने की तो जो बियर्स है वो भी कम नहीं है, वो भी कहीं ना कहीं नहीं चाहते कि जो इसका प्राइस है वो बढ़े, वो नहीं चाहते कि यूनिस्वैप का प्राइस है वो बढ़े, इसलिए वो भी अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं उसको मेंटेन करने के लिए। तो जो बायर्स हैं उनको पुश करना पड़ेगा एंड जो उनका जो प्राइस है यूनिस्वैप का उसको बढ़ाना होगा टू नेक लाइन, ताकि जो हेड एंड शोल्डर का इनवर्स पैटर्न है उसको कंप्लीट किया जा सके। ये जो बुलिश रिवर्सल सेटअप हम देख सकते हैं, जो पैटर्न है जो टारगेट करना चाहता है 36.98 डॉलर का, लेकिन यहाँ पर जो बियर्स है वो डिफेंड कर रहे हैं एंड वो चाहते हैं कि जो पैटर्न है वो 31.41 डॉलर ही बना रहे। जो 20 डेज का ईएमआई हमें देखने को मिल रहा है वो कहीं ना कहीं राइज हो रहा है और जो आरएसआई है वो भी मिड पॉइंट के ऊपर है, जिसका मतलब उसमें थोड़ा सा स्लाइट एज है। ये जो एडवांटेज है, ये जो मिलेगा एडवांटेज वो कहीं ना कहीं गिर सकता है, लॉस्ट हो सकता है अगर प्राइसेस क्लोज डाउन हो गए 20 डे ईएमआई पे। इस केस में जो यूनिस्वैप है और जिसका पेयर है वो ड्रॉप हो सकता है 22 डॉलर्स पे भी, जिसका मतलब है कि बियर्स ने अगर प्राइस सिंक कर दिया तो वो 17.73 डॉलर्स भी हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है बियर और बुल्स पे कि वो किस तरह से इस चीज़ को मेंटेन कर कर रखेंगे। अगर हम लास्ट फोर आवर्स की चार्ट की बात करें तो हमें कहीं ना कहीं दिखने को मिल रहा है कि जो रेंज है वो 24 डॉलर और 26 डॉलर के बीच में ही बनी हुई है। अगर बायर्स ने ड्राइव किया, अगर उन्होंने बेचना शुरू कर दिया तो वो जो लेवल है वो 26 डॉलर के अबव भी जा सकता है, जिसका मतलब है कि जो नेक लाइन है उसका ब्रेकडाउन इंक्रीज भी हो सकता है, जिसका मतलब है कि वो जो ओवरहेड रेजिस्टेंस है 30 डॉलर का उसको भी टच कर सकता है एंड 31 डॉलर के भी पार जा सकता है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें, अगर बियर्स ने सेल करना शुरू कर दिया तो जिसका प्राइस है वो 24 डॉलर से भी नीचे जा सकता है एंड अगर हम लास्ट में देखें तो वो 22 डॉलर्स भी टच कर सकता है। अब हम बात करते हैं चेन लिंक की, जिसने अपना डाउन ट्रेंड जो था उसको ब्रो कर दिया था अक्टूबर वन को, इसलिए जो जो बुल्स है उन्होंने अभी तक अपनी इस मूव को कैपिटलाइज नहीं किया है। तो कहीं ना कहीं जो उसका रेंज है वो 25.20 डॉलर्स और 26.19 डॉलर्स में ही वीक के बीच में ही कई दिनों से देखने को मिल रहा है।
बोथ जो भी एवरेजेस हैं वो बहुत वो फ्लैट देखने को मिल रही हैं एंड आरएसआई जो है वो मिड पॉइंट से थोड़ा सा ही ऊपर है, जो दिखा रहा है कि डिमांड और सप्लाई में बैलेंस बना हुआ है। ये इक्विलिब्रियम टिल्ट हो सकता है अगर बायर्स जो है उसका प्राइस 28.19 डॉलर के ऊपर पहुंचा दे। ये जो रैली है वो 32.11 डॉलर भी टच कर सकती है एंड अगर हम और देखें तो अपना उसका जो ओवरहेड रेजिस्टेंस है 35.33 डॉलर्स का, उसको भी वो टच कर सकती है। ये जो एक हमें अगर हम इसका ऑपोजिट सोचें तो ये 25.20 भी कर सकती है अगर यहाँ पे बियर्स उसको सेल करे एंड उसके नीचे देखें तो वो 22 डॉलर्स एंड उसके नीचे तो वो 20.82 डॉलर्स भी देखने को मिल सकता है। तो ये था चेन लिंक के बारे में, जिसमें हमने आपको बताया कि किस तरह अगर बियर मूवमेंट आएगी तो उसका प्राइस जो है वो डाउन हो जाएगा, कितना डाउन होगा एंड अगर बुलिश मूवमेंट आएगी तो वो कितना अप हो सकता है। तो अब हम बात करेंगे मोनेरो की, जिसका प्राइस जो है वो 50 day S M A that is 271 dollar on October 5 देखने को मिला था एंड उसने जो डाउन ट्रेंड लाइन थी उसकी, उसने अक्टूबर 6 को टच कर ली थी। अब बात करते हैं, अब यहाँ पे जो बियर्स है वो एग्रेसिवली डिफेंड कर रहे हैं डाउन ट्रेंड लाइन को। हमने बाकी जो cryptocurrencies थी जिनकी हमने पहले बात की उसमें हमने देखने को मिला कि किस तरह जो बुल, जो बुल है, जो जो बेचना चाहते हैं cryptocurrencies को, वो डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं, बट इधर हमें देखने को मिल रहा है कि किस तरह जो बियर्स है वो डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन जिसका मतलब वो नहीं चाहता कि जो प्राइस है वो ज़्यादा अप जाए। जो इसका twenty D twenty day E M A that is two sixty three dollar जो है उसको अब देखने को मिल रहा है एंड आर एस आई भी इसका पॉजिटिव है, जो इन जो बता रहा है कहीं ना कहीं कि बायर्स के लिए एडवांटेज हो सकता है एंड ये डॉलर थ्री हंड्रेड भी टच करेगा कहीं ना कहीं। और उसके बाद अगर हम और सोचें तो three twenty five dollars and then to three thirty nine point seventy dollars भी टच कर सकता है। अगर हम इसकी कॉन्ट्ररी पे जाएँ तो प्राइस डाउन भी हो सकता है, अगर ये ट्वेंटी डे ई एम ए को टच करके ब्रेक डाउन करके तो ये उसका प्राइस कम भी हो सकता है, वो टू फिफ्टी डॉलर्स भी टच कर सकता है एंड टू ट्वेंटी फाइव डॉलर्स भी टच कर सकता है। ये जो बुल्स है वो रिपीटेडली पुश कर रहे हैं जो ताकि जो प्राइस है वो डाउन ट्रेंड लाइन के ऊपर जाए, लेकिन बियर्स नहीं चाहते कि वो उसका प्राइस ऊपर जाने दे, इसलिए वो भी कहीं ना कहीं बना के रख रहे हैं कि प्राइस नीचे ही रहे। तो ये जो ट्वेंटी डे ई एम आई है वो फ्लैटेड आउट हो गया है एंड जो आर एस आई है वो सेंटर के थोड़ा सा बीच है, जिसका मतलब फिर कि वो सप्लाई और डिमांड में जो कॉन्ट्रास्ट है वो बना हुआ है। अगर इसका प्राइस उन्होंने 286.8 डॉलर से ऊपर पहुंचा दिया एंड उसके ऊपर 296.80 जो उसका डॉलर का जो लास्ट देखने को मिल सकता है, अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा कि जो उसका रेजिस्टेंस लेवल होगा वो कहीं ना कहीं ब्रेक हो जाएगा एंड ये अपना जो पीक पॉइंट है उसको भी टच कहीं ना कहीं कर सकती है। तो ये थे हमारे सब फाइव cryptocurrencies जहाँ पे हमने बात की कि किस तरह अगर बेरिश मूवमेंट आएगी तो उसका प्राइस सबसे नीचे भी जा सकता है एंड बुलिश मूवमेंट आएगी तो उसका प्राइस ऊपर भी जा सकता है। तो हम चाहते हैं कि आप जब भी कोई भी इन्वेस्टमेंट करें तो अपनी प्लीज़ पूरी रिसर्च करिए एंड तभी इन्वेस्टमेंट करिए। तो ये थी हमारी आज की डिटेल्स। हम आते रहेंगे और वीडियोस के साथ जहां पर हम आपको अच्छा कंटेंट देते रहेंगे। तो till then thank you for watching, follow Finstreet.